नमस्कार, आप देख रहे हैं AjayaBharat. मैं हूं आपके साथ जयप्रकाश शुक्ल। आज हम बात करने जा रहे हैं मोदी सरकार द्वारा पेश किए गए आम बजट के बारे में। मिशन 2019 से पहले मोदी सरकार ने अंतरिम बजट पेश किया। जेटली के बीमार होने के कारण रेल मंत्री piyush goyal ने ब कार्यवाहक वित्त मंत्री के तौर पर बजट पेश किया। आपको बता दें कि piyush goyal ने जब अपना बजट भाषण पढ़ना शुरू किया तो उनके पिटारे से हर किसी के लिए तोहफे निकले। बात चाहे किसान, महिला, टैक्स पेयर, युवा और मजदूर की हो, हर किसी की झोली भर दी गई। खासतौर पर बजट में जो रहा वो टैक्स छूट की सीमा ढाई लाख से बढ़कर पांच लाख करना था। जी हां, पांच लाख रुपए तक सालाना कमाने वाले टैक्स पेयर को टैक्स नहीं देना पड़ेगा। मिडिल क्लास इससे बेहद खुश नजर आ रहा है। अब हम पॉइंट वाइज बताते हैं कि किसके लिए क्या कुछ खास रहा इस बजट में। माफ कीजिएगा, टैक्स वालों को बम्पर छूट मिली है, टैक्स वालों को उम्मीद से ज्यादा दिया गया है। यह कहना गलत नहीं होगा कि छप्पड़ फाड़ के राहत दी गई है। अब पांच लाख रुपए तक सालाना कमाने वाले व्यक्ति को कोई टैक्स नहीं भरना पड़ेगा। पहले यह सीमा सिर्फ ढाई लाख रुपए तक के लिए थी। आपको बता दें कि टैक्स छूट से तीन करोड़ मिडिल क्लास वालों को फायदा होगा। इसके अलावा स्टैंडर्ड डिडक्शन चालीस हजार से बढ़ाकर पचास हजार तक कर दिया गया है। दूसरी बिंदु पर फोकस करें तो कांग्रेस की कर्ज माफी के बदले मोदी सरकार ने नई योजना का आगाज किया है, जब छोटे किसानों को हर साल छह हजार रुपए सीधे उनके बैंक खातों में पहुंचेगी। यह किस्त साल में तीन हिस्सों में आएगी। जिन किसानों के पास दो हेक्टेयर तक की जमीन है उन्हें इस योजना का लाभ मिलेगा। बारह करोड़ किसान परिवारों को इसका लाभ मिलने जा रहा है। आगे अगर इस बजट में मुख्य बिंदु की बात करें तो बजट में ऐलान किया गया है कि अब इक्कीस हजार रुपए तक कमाने वाले श्रमिकों को सात हजार रुपए तक बोनस भी मिलेगा। इसके अलावा जिन मजदूरों की तनख्वाह पंद्रह हजार रुपए प्रति महीने तक की है उन्हें पेंशन दी जाएगी। इसके लिए हर महीने सिर्फ सौ रुपए की राशि जमा करनी होगी। साठ साल की उम्र के बाद हर मजदूर को तीन हजार रुपए प्रति महीना पेंशन के तौर पर मिलेगा। इस योजना से दस करोड़ मजदूरों को लाभ मिल सकेगा। साथ ही अब किसी श्रमिक की मौत पर अब ढाई लाख रुपए की के बजाय छह लाख रुपए के मुआवजे का ऐलान किया गया है। अगले बिंदु की बात करें तो वित्त मंत्री piyush goyal ने अपने बजट में फिल्म इंडस्ट्री का भी ध्यान रखा है। उन्होंने कहा कि अब फिल्म शूटिंग की परमिशन के लिए सिंगल विंडो की व्यवस्था की गई है। पहले यह व्यवस्था सिर्फ विदेशी फिल्मों वालों के लिए थी, लेकिन अब बॉलीवुड वालों को भी इसका लाभ मिलेगा। अगर मुख्य मुद्दे की आज एक और बात कर लेते हैं तो महिलाओं के लिए भी सरकार के पिटारे से बहुत कुछ निकला। अगर किसी महिला को बैंक से चालीस हजार का ब्याज मिलता है तो उस पर टीडीएस नहीं लगेगा। उज्ज्वला योजना के तहत आठ करोड़ गैस कनेक्शन बांटे जाने की भी बात बजट में की गई है। अगले बिंदुवार अगर ढंग से बात करते हैं तो अगला बिंदु यह है कि नए घर खरीदने वालों पर जीएसटी का भार कम करने की बात piyush goyal ने कही है। piyush goyal ने कहा कि जो नई कंपनियां खोल रहे हैं उनको राहत देते हुए अब सिर्फ पच्चीस फीसदी कॉर्पोरेट टैक्स भरना पड़ेगा।
तो ये थी वो तमाम बातें, वो तमाम बिंदुएं जो महत्वपूर्ण बिंदुएं जो आज के आम बजट में खास रही। और एक बार फिर से बता देना चाहेंगे आपको कि आज मोदी सरकार ने अपना अंतरिम बजट और अंतिम बजट भी पेश किया, जिसमें किसानों, युवाओं को ज्यादातर फोकस किया गया है, आम लोगों को ज्यादा फोकस किया गया है। और कहा यह भी जा रहा है कि मोदी सरकार का ये आम बजट नहीं बल्कि चुनावी बजट है, क्योंकि मोदी सरकार पिछले चुनाव में हार का सामना करने के बाद ये बखूबी समझ चुकी है कि जनता वाकई क्या चाहती है, जिसको देखते हुए ये आम बजट पेश किया गया है। तो अब तक के लिए इतना ही। खबरों के अपडेट्स के लिए बने रहिए AjayaBharat के साथ, लेकिन सबसे पहले Subscribe करें हमारा चैनल। नमस्कार।